नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे एक और लाइव सेशन में और ये है डे 15 और मुझे उम्मीद है कि पिछले 14 डेज़ के अंदर आपको बहुत मज़ा आया होगा और बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। इसके अंदर हमने स्पेशली फोकस किया था कि किस प्रकार से जो बिग प्लेयर्स हैं वो अपनी क्वांटिटीज़ को डिप्लॉय करते हैं। आपने देखा कि बिग प्लेयर्स जो होते हैं अपने लेवल्स पे खेलते हैं और हमको जो है उन लेवल्स को कैसे आइडेंटिफाई करना है, कैसे वहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हो, वो सारी चीज़ें हमने जानने की कोशिश करी। और इन क्लासेस को अगर एक या दो बार और आप रिपीट करेंगे ना, टू एक्स स्पीड पे करके अगर आप इनको रिपीट करेंगे तो आपको ये सेटअप ना इजीली क्लियर हो जाएगा। एक कहते हैं ना कि एक सेटअप जो होता है ना वो पर्याप्त होता है आपको प्रॉफिटेबल बनाने के लिए। तो एक सेटअप एक मेंटोर। तो हमारे साथ जो है यहाँ पे काफ़ी सारे स्टूडेंट जुड़ चुके हैं, more than 54 students are here. तो क्लास को स्टार्ट करें। आप सभी लोगों ने खाना वाना खा लिया ना? खाना पीना हो गया सभी का?
Yes sir.
Okay okay, तो क्लास को स्टार्ट करें।
वो बाद में क्लास के बाद होता है। हाँ यस सर।
अच्छा, क्लास के बाद में खाना खाते हैं आप?
हाँ सर।
नहीं मैम, आप खाना खा कर, वैसे तो आज आज आपकी लास्ट क्लास है तो कल से आप टाइम पे खाना खा लेंगे सभी लोग। तो
यस सर।
तो नहीं होगा सर।
चलिए आज की जो आ, वो अभी हम डिस्कस करेंगे क्लास में, तो टाइम थोड़ा सा कम ना पड़े इसलिए हम फटाफट इस क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। एंड जो भी लोग लेट आ रहे हैं प्लीज़ आप लोग उनको एडमिट करते रहिएगा और आप सभी लोग जो है अपना माइक ऑफ रखिएगा। तो क्लास को जो है हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, ओके। और जस्ट वन मिनट।
सर इतना जल्दी आज लास्ट मत कीजिएगा, थोड़ा हम लोग भी उसमें थोड़ा अ, सही से आइडेंटिफाई करने तो बाद में क्लास बंद कीजिए।
जी जी नहीं, अभी क्या होगा, कुछ टाइम के बाद में हम लाइव भी स्टार्ट करेंगे यूट्यूब के ऊपर भी, तो ऐसा नहीं है कि हम आप लोगों को छोड़ करके चले जाएँगे।
हाँ।
ये जो पंद्रह क्लासेस हैं ना, ये ओवरऑल एक सेटअप मैंने आपको देने का ट्राई किया है।
हाँ।
और क्रिप्टो के अंदर देखिए, क्रिप्टो और इंडियन स्टॉक मार्केट दोनों अलग अलग चीज़ें हैं।
हाँ हाँ।
तो क्रिप्टो के हिसाब से जो बेस्ट सेटअप है, जिसके जिस सेटअप पे मैंने पैसा बनाया ना, मैं वही दे रहा हूँ। अभी ग्रुप के अंदर किसी स्टूडेंट ने मैसेज किया था कि सिर्फ जो है ना ट्रैप ट्रेडिंग सिखाई है, इसके अलावा तो कुछ और भी सिखा सकते थे। तो कभी भी जो है ना पीएचडी करने का ट्राई मत कीजिए, हमेशा आप एक सेटअप पे फोकस कीजिए, बस वहीं पे ही। रस्सी भी जो होती है ना, जब उस पत्थर से बार बार चलती है तो वहाँ पे उस पत्थर को वो काट देती है। तो एक सेटअप को जब आप बार बार प्रैक्टिस करेंगे ना, मैं कहता हूँ कि इन पंद्रह वीडियोस जो हैं एक बार इनको नॉर्मल स्पीड पे आप डेली एक एक वीडियो करके देखिए, फिर आने वाले दस पंद्रह दिन तक इन वीडियोस के दो बार रिवीजन ले लीजिए।
ओवरऑल आपके माइंड के अंदर ये सेटअप सेट हो जाएगा और धीरे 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 इसकी अगर आप प्रैक्टिस करेंगे, बैक टेस्टिंग करेंगे ना, तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा। तो गाइस चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट कर लेते हैं और आज जो है हम थोड़ा सा साइकोलॉजी और इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और आज का हमारा जो मेन टॉपिक है how to become a successful crypto trader. आज में से जो है ना ज़्यादातर लोग जो हैं crypto trading कर रहे हैं और बहुत सारे स्टूडेंट से मेरी बात होती है कॉल पे भी, एंड they are saying कि सर हम पहले बैंक निफ्टी करते थे और बैंक निफ्टी के बाद में जो है ना मैंने स्टार्ट किया crypto trading और सर मैंने पिछले बारह तेरह दिन से क्रिप्टो कर रहा हूँ। एक स्टूडेंट से मेरी बात है, ही सेड कि सर मेरा फिफ्टी फाइव डॉलर का प्रॉफिट है पिछले बारह दिन का, जबकि मैं बैंक निफ्टी में करता था तो वहाँ पे थीटा डीके में मेरा पैसा चला जाता था और वहाँ पे लाइक मार्केट इस प्रकार से बिहेव करता ना कि एसएल हिट हो जाता था तो लॉसेस होते थे। लेकिन क्रिप्टो में ऐसा है कि सर option selling में ना थीटा डीके का फ़ायदा मिल जाता है, तो ये बहुत अच्छी चीज़ है यहाँ पे। तो बहुत सारे स्टूडेंट हैं इस सेटअप को धीरे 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 इसके ऊपर थोड़ा थोड़ा प्रॉफिट ले रहे हैं। कोई अभी तक ऐसा कोई स्टूडेंट मेरे को नहीं मिला जो दो सौ तीन सौ डॉलर का यहाँ पे प्रॉफिट लेके बैठा हो। बस हाँ, कुछ हैं स्टूडेंट जो जिनका जो प्रॉफिट है वो फिफ्टी डॉलर के ऊपर जा चुका है, पिछले दस दिन की बात बता रहा हूँ। तो आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जो आप लोगों ने इतना इस तरीके से इस सेटअप को समझा, जाना और इसके ऊपर काम किया। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है how to become a successful crypto trader. Crypto के अंदर क्या होता है ना, अगर क्रिप्टो और इंडियन स्टॉक मार्केट को अगर मैं कंपेयर करूं, दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं। क्रिप्टो हम अलग चीज़ है और आपका इंडियन स्टॉक मार्केट अलग चीज़ है। हम आज जो है ना क्रिप्टो के बारे में ही बात करेंगे, ओवरऑल साइकोलॉजी, माइंडसेट और वो सारी चीज़ें जो आपको जाननी चाहिए उनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए आज की क्लास को हम स्टार्ट कर लेते हैं और हमारा जो टॉपिक है ना वो रहेगा ट्रेडिंग साइकोलॉजी। लाइक जब आप क्रिप्टो के अंदर जब ट्रेड करते हैं ना, जब आप अपना लैपटॉप ओपन करके बैठते हैं और लैपटॉप को जब क्लोज़ कर देते हैं, उसके बाद में भी कुछ चीज़ें आपके दिमाग में चलती हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में आज हम डिस्कशन करेंगे कि ट्रेड के दौरान और ट्रेड के बाद में आपका माइंडसेट कैसे काम करता है, वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें आपके साथ घटती हैं, किन-किन चीज़ों पे आप कंट्रोल कर सकते हैं और कुछ ऐसी चीज़ें जिनके ऊपर आपका कंट्रोल नहीं होता है, वो सारी चीज़ें ही आज हम डिस्कस करेंगे। एक एक पॉइंट करके हम इस इन चीज़ों को समझने का ट्राई करेंगे और हम आपके साथ में भी जो है बीच बीच में बातें करते रहेंगे। तो हमारा सबसे पहला जो पॉइंट होता है ना वो होता है फोकस ऑन लर्निंग। ज़्यादातर जो बिगिनर्स होते हैं ना उनके बारे में अगर मैं बताऊँ ना, वो बहुत मतलब जोश के साथ में जो है ना crypto trading स्टार्ट करते हैं और ऐसे ही इंडियन स्टॉक मार्केट में भी है, बैंक निफ्टी में वो ट्रेडिंग स्टार्ट करते हैं। सडनली देखते हैं कि वो धीरे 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 आ, कुछ उनके प्रॉफिट होते हैं, फिर लॉस होते हैं, फिर लॉस होते हैं, फिर वो लॉस के अंदर फंस करके छोड़ देते हैं crypto trading. Just one minute, एक मिनट रुकिएगा गाइस।
तो अरे यार मैसेज आ रहा स्टूडेंट का। ओके, तो हमको क्या करना है ना, अगर जितने भी, जैसे आप तो सभी लोग बिगिनर हैं क्रिप्टो के अंदर, कुछ लोग हैं जो थोड़े से प्रो हैं। और आज मैं ना, मैं नाम तो नहीं लूँगा, लेकिन एक सर हैं, सर ही कहूँगा, मेरे से उम्र में बहुत ज़्यादा बड़े हैं, और उनकी स्टोरी मैं आपको बताना चाहूँगा और उन, उन उस चीज़ से ना आप थोड़ा सा सीख सकते हैं। लाइक मेरे पास में एक कॉल आया था मार्च के अंदर, मैं ये चीज़ अभी याद आई तो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। इसके अंदर आज की इस क्लास में हम चार्ट वार्ट कुछ भी डिस्कस नहीं करेंगे, कुछ साइकोलॉजी से रिलेटेड कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। एक लड़की का कॉल आया था जिसका जो हाईएस्ट लॉस था अभी तक मेरे किसी भी स्टूडेंट का, वो था पचास लाख। इसके बाद में अभी जब हमने वो हमारा गुरु मंत्र कोर्स लॉन्च किया था, उस समय वहाँ पे एक स्टूडेंट थे हमारे, उन्होंने वो कोर्स परचेज़ किया तो उनसे हमारी बातचीत हुई। मई की बात है, उनका जो लॉस था वो था 2.3 सी आर, दो पॉइंट तीस करोड़ का लॉस था। और आज, आज अभी, आज जो है ना हाईएस्ट, आज की मैं बात करा, बता रहा हूँ, अभी जो चल रहा है जुलाई चल रहा है, ठीक है।
बाप रे।
आज मेरे पास में एक कॉल आया था, वो सर शायद यहाँ पे क्लास में भी होंगे। उनका जो हाईएस्ट लॉस है वो है साठ से सत्तर करोड़ का। अब कुछ लोग कहेंगे देखो ये फेंक रहा है कुछ भी, मतलब वीडियो में कुछ भी बोल रहा है। अगर शायद यहाँ पे आ, क्या नाम था उनका सर, आप हैं क्या अवेलेबल हैं क्या प्लीज़? अगर हैं तो एक बार बात कर सकते हैं क्या मेरे से? आ, आ, आपका मैं जस्ट वन मिनट, मैं नाम भूल गया आपका। पंक पंकज सेठी जी, पंकज जी आप हैं क्या इस क्लास में? एक मिनट, थोड़ी आवाज़ नहीं आ रही आपकी।
हेलो।
हाँ जी, आ, पंकज जी,
हाँ जी, आ रही है सर वॉइस?
हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल। आ, पंकज सेठी से भी हम बात करेंगे, अभी मैं ये एक्सप्लेन करना चाहूँगा। देखिए ज़्यादातर जो लोग होंगे ना, ये जो कैपिटल है ना, ऐसा तो होगा नहीं कि भाई मतलब आ, मतलब बहुत ही ये करोड़पति ख़ानदान से होंगे, इन लोगों ने ये कैपिटल बनाया, फिर ऐसे इन्होंने कहीं ना कहीं मतलब छोटी छोटी कैपिटल से इतना बना बनाया और फिर लॉस किया। ये जो लड़की थी इसने इतना बड़ा कैपिटल बना करके क्रिप्टो में दो तीन दिन के अंदर पूरा कैपिटल जो है ना वो खो दिया ओवर ट्रेडिंग की वजह से। ये जो सर थे इन्होंने इंडियन स्टॉक मार्केट के अंदर पिछले चार सालों में ढाई करोड़, लगभग टू पॉइंट थ्री यानी ढाई करोड़ के आसपास का। और अभी जो पंकज सेठी जी हैं, ये लाइक जो आपके क्या बोलते हैं इसको, मैनेजमेंट वाला सिस्टम होता है ना, अकाउंट मैनेजमेंट और वो वाला जो अकाउंट हैंडलिंग सर्विसेज, उनके चक्कर में फंस करके सिक्सटी टू सेवेंटी करोड़ का लॉस ले चुके हैं। आ, एक बार माइक ऑफ कर लीजिए, किसी का माइक ऑन है शायद।
तो जैसे अभी आज हमारे साथ में ना पंकज जी हैं। पंकज जी ने बताया कि ये लगभग 2009 या 2010 से ट्रेडिंग कर रहे हैं। 2009 या 10 से जो है ना क्रिप्टो के अंदर एक्टिव है और इनके पास इन्होंने कुछ बिटकॉइन खरीदे थे और इन्होंने बताया कि इन्होंने टोटल 120 बिटकॉइन खरीदे थे। इनके टोटल इनके पास में 120 बीटीसी थे। और अगर आप देखेंगे ना बिटकॉइन का जो प्राइस हाईएस्ट गया था शायद 55 लाख क्रॉस कर गया था। पंकज जी मैं सही बोल रहा हूँ क्या? हाईएस्ट कितना गया था ये? 55 लाख के समथिंग गया था ना?
सिक्सटी लाख।
60 लाख, ओके। देखिए एक एक जो बिटकॉइन है ना वो आपका 60 लाख रुपए का था और इनके पास में ना 120 थे, तो लगभग 72 ये हो गया क्या, बहत्तर करोड़ हो गया ना, 72 सी आर, बहत्तर करोड़ का लॉस इन्होंने लिया। अब देखिए इन्होंने एक चीज़ जो फॉलो नहीं करी ना वो ये थी कि रिस्क मैनेजमेंट। जब इतना पैसा बन रहा था ना इस इनको एटलीस्ट टेन टू ट्वेंटी परसेंट जो है ना बुक कर लेना चाहिए था। वो जो था उसमें से टेन टू ट्वेंटी परसेंट भी अगर ये बुक कर लेते तो चौदह पंद्रह करोड़ फिर भी एटलीस्ट इनके हाथ में होते। लेकिन इन्होंने पूरा का पूरा जो था एक अकाउंट हैंडलिंग सर्विस वाला जो था उस बंदे को दिया। जैसे मेरी आज बात हुई थी और इन्होंने बताया कि उन्होंने अच्छा अच्छा प्रॉफिट भी इनको करके दिया और वो खुद भी जो है कमीशन पे इनसे बीस परसेंट कमीशन लेते थे, उन्होंने भी पैंतीस चालीस लाख रुपए कमाए। लेकिन हुआ क्या कि वो बंदा जो है ना लालच में आकर के लेवरेज जो है ना, लेवरेज जो है वो बहुत हाई लेवरेज लेने लगा। और क्रिप्टो के अंदर जैसे ही आप अपना एक जो लेवल होता है ना, जो थ्रेशोल्ड उन्होंने सेट कर रखा है उसको आप टच कर लेते हो। जैसे डेल्टा आपको हंड्रेड एक्स का लेवरेज देता है तो इसका मतलब ये थोड़ी ना कि आप हंड्रेड एक्स ले लो। अभी आप बिगिनर हैं तो आप ट्वेंटी से स्टार्ट कर सकते हैं, फिफ्टी मैक्सिमम फिफ्टी एक्स तक जाइए, पूरा मत लीजिए हंड्रेड एक्स। तो पंकज जी जो है ना, इनकी सबसे बड़ी गलती क्या थी, इनका ये था कि इन्होंने लर्निंग पे फोकस नहीं किया। हमारा पहला पॉइंट क्या है, लर्निंग। मैं एक चीज़ बताता हूँ, नाइन्टी परसेंट जो बिगिनर्स होते हैं ना वो क्या करते हैं मैं बताता हूँ। उनका जो स्टार्टिंग का जो ग्राफ होता है ना वो ये वाला होता है, ठीक है। फिर उसके बाद में ना उनका ग्राफ कुछ इस प्रकार से होने लग जाता है, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। और फिर वो धीरे धीरे नीचे आता है। ये वाली फेज़ के अंदर ना वो बिल्कुल एकदम खुश रहते हैं, ठीक है। और ये वाली जब फेज़ आती है ना, ये वाली, तो वो इस तरीके से हो जाते हैं। और एक फेज़ ऐसा आता है जिसके अंदर ना वो ऐसे ऐसे चलने लगते हैं, ऐसे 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 ऐसे। ये वाली जो फेज़ होती है ना ये सबसे ख़तरनाक होती है, ठीक है। ये वाली फेज़ के अंदर क्या होता है, वो बंदे क्या करेंगे ना, टेलीग्राम के ऊपर शिफ्ट होना स्टार्ट हो जाएंगे, या फिर अकाउंट मैनेजमेंट जो होते हैं ना, जो अकाउंट हैंडलिंग सर्विसेज जो होते हैं, जो नाइन्टी नाइन परसेंट तो उनमें फेक ही है। उन लोगों को अपना अकाउंट दे देते हैं और ये लोग क्या करते हैं ना, ये अपने कुछ अकाउंट के स्क्रीनशॉट वगैरह अपने इंस्टाग्राम पे शेयर करते हैं, अपने व्हाट्सएप पे शेयर करते हैं, अपनी कम्युनिटी में शेयर करते हैं, मतलब लाइक हर जगह पे फैला देते हैं। और अपने वीडियो के स्टार्टिंग में जो है ना पंद्रह बीस स्क्रीनशॉट डाल करके वो इस तरीके से आपको मैनिपुलेट करेंगे कि आप हमसे अकाउंट हैंडल करवा लो, आप हमको जो है ना एक लाख रुपए दे दो और महीने का जो है ना आपको हम पंद्रह परसेंट देंगे। यानी महीने का पंद्रह हज़ार भी अगर वो दे रहा है तो आपको मतलब ठीक है, एक बंदे के पास दस लाख रुपए, वो बोलेगा चलो एक काम करता हूँ मैं इसको पाँच लाख देता हूँ तो मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट महीने का सेवेंटी फाइव थाउजेंड तो यहाँ पे आ रहा है, एक सैलरी की तरह आने लग जाएगा। लेकिन ये जो बंदे होते हैं ना, इनका खुद का भी ये मतलब डावाडोल ही होते हैं। ये जो अकाउंट हैंडलिंग वाले होते हैं ये क्या करते हैं, एक तरीके से गैम्बलिंग करते हैं। इनके पास बहुत सारे अकाउंट होते हैं, बहुत सारे अकाउंट। तो एक मान लीजिए कि इसमें लॉस हो गया ना, इस बंदे को लॉस हो गया, इन्हें घंटा कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है क्योंकि लॉस का तो कुछ डील हुई नहीं थी, डील हुई थी सिर्फ प्रॉफिट की, राइट। लॉसेज होंगे तो वो आपके होंगे, लेकिन प्रॉफिट के अंदर वो हिस्सा मांगने के लिए आ जाते हैं, ज़्यादातर लोग ऐसे ही करते हैं। तो आपने हमेशा एक चीज़ पे फोकस करना है और वो है लर्निंग। लर्निंग के लिए मैं आपको बताता हूँ, जितने भी लोग यूट्यूब पे देख रहे हैं, हो सकता है कि आपको हमारी ये क्रिप्टो सीरीज़ पसंद ना आई हो, लेकिन मैं आपको कुछ आइडियाज़ दे सकता हूँ कि किस प्रकार से आप और भी बेहतर तरीके से crypto trading सीख सकते हैं। आपने क्या करना है ना, जैसे मार्केट के अंदर जैसे कपड़े खरीदने जब आप जाते हो तो ऐसा तो नहीं कि एक दुकान में घुसे और वहीं से कपड़े खरीद करके आ गए, चार पांच दुकानों पे ट्राई करते हो ना, आप, आप जो है ना ट्राई करके देखते हो कपड़ों की फिटिंग वगैरह। तो आप मेरा यूट्यूब चैनल भी देखिए, दो चार और लोगों का भी देखिए, जहाँ पे आपका दिल ठहर जाए ना वहाँ से आप सीखना स्टार्ट कीजिए। सबसे पहले आप देखिए कि क्या उस बंदे ने पूरी एक सीरीज़ आपको दी है या सिर्फ और सिर्फ अपने कोर्सेज सेल करने के लिए वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ मैनिपुलेशन किया गया है। लाइक दो चार बढ़िया बढ़िया टॉपिक दिखा दिए, उसके अंदर जो है आ, कुछ ना कुछ ऐसा तड़कता भड़कता दिखा दिया और आपको लगा कि चलो अब मैं इसका कोर्स ले लेता हूँ। वो चीज़ पे फोकस मत कीजिए, फोकस ये कीजिए कि क्या उस बंदे ने एक सीरीज़ दी है बेसिक से। लाइक अगर आप देखेंगे Marwadi Trader का यूट्यूब चैनल जिसके ऊपर अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं, वहाँ पे देखेंगे आपका इंडियन स्टॉक मार्केट का भी बेसिक कोर्स अवेलेबल है, बेसिक से अवेलेबल है। ये सीरीज़ भी हमारी बेसिक टू एडवांस अवेलेबल है जिसमें हमने एक सेटअप दिया है। तो इस प्रकार से आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि वो एक पूरी प्रॉपर एक सीरीज़ दे रहा है कि नहीं दे रहा है, एक प्रॉपर गाइडेंस वहाँ पे आपको मिलेगी कि नहीं मिलेगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मेक श्योर कि आप इस तरीके से आगे बढ़ें। कहने का मेरा मतलब यही है कि स्टार्टिंग के अंदर क्या होता है ना कि आप लोग ना सिर्फ और सिर्फ फोकस करते हो कि देखो Marwadi Trader ने पंद्रह हज़ार डॉलर बना दिए, घनश्याम सर ने एक करोड़ बना दिया, सुभाषिस पानी ने, मैं किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, कमेंट में भैया ये नेगेटिव कमेंट मत डालना।
मैं किसी की भी बुराई नहीं कर रहा हूँ, मैं बस इतना बताना चाहता हूँ मेरे प्यारे बच्चों कि आपकी जो भलाई होगी ना, आपके जो प्रॉफिट बनेंगे ना, वो आपकी दिन रात की मेहनत से बनेंगे, आपकी लर्निंग से बनेंगे। घनश्याम सर आज तीन करोड़ का प्रॉफिट कर लिए, सुभाषिस पानी सर ने आज इतना कर लिया, ठीक है, उसने इतना कर लिया, मैंने इतना कर लिया। क्या मेरे और इन लोगों के प्रॉफिट से आपको एक रुपया भी मिलेगा? बिल्कुल नहीं मिलेगा। उल्टा ये हो रहा है कि तुम जो लॉस कर रहे हो ना, वो हमें मिल रहा है। तुम्हारा जब लॉस होता है वो हमें मिलता है। ये फैक्ट है, मार्केट के अंदर एक खोएगा दूसरा पाएगा। आपने क्या करना ना, इंस्टाग्राम यूट्यूब के ऊपर जितने भी लोगों को फॉलो कर रखा है सभी को अनफॉलो कर दीजिए। बहुत सारे लोग कहेंगे क्या बात कर रहे हो। मैं एक चीज़ बताता हूँ, हर एक उस चीज़ से दूरी बना लो जो आपको मिसगाइड कर रही है, आपको मैनिपुलेट कर रही है। आप इस चीज़ से सहमत तो है ना? लाइक एक बात बताइए, अगर मैं आपको दिखा दूँ कि मेरा आज जो है पचास लाख का प्रॉफिट हुआ है, मुझे एक बात बताओ, क्या मैं एक रुपया भी दूंगा आप लोगों को? बिल्कुल नहीं दूंगा। इससे क्या मिलेगा आपको? मोटिवेशन मिलेगा? सर घंटा कुछ मोटिवेशन नहीं मिलेगा आपको ना, सिर्फ और सिर्फ मिलेगा लालच, और आपको मिलेगा जल्दी से जल्दी ना मैं इस इस रेंज में पहुंच जाऊं। भैया उस रेंज में पहुंचने के लिए उन यूट्यूबर्स ने, उन ट्रेडर्स ने ना पाँच सात साल की कठिन तपस्या करी है, कठिन मतलब कि क्या क्या उन्होंने झेला होगा, तब जाकर के वो आज वन सी आर या फिफ्टी लाख का प्रॉफिट कर पा रहे हैं। उस लेवल पर अगर आपको पहुंचना है ना, वन सी आर तक अगर आपको पहुंचना है तो कम से कम तीन से पाँच साल तक अपना खून पसीना देना पड़ेगा इस मार्केट को, अपनी रातों की नींद देनी पड़ेगी, रात को दो रात को दो बजे तक जागना पड़ेगा। मैं अभी भी रात को तीन बजे सोता हूँ, सुबह साढ़े पाँच छः बजे उठ जाता हूँ। तो आपको लर्निंग पे फोकस करनी है। लर्निंग आपकी ऐसी होनी चाहिए, लाइक जब आप पढ़ने बैठो ना, जब किसी आप सेटअप पे काम कर रहे हो, सबसे पहले तो ना आप एक एक सेटअप को पकड़ लो, उसके अलावा कुछ और नहीं चाहिए आपको। एक सेटअप को मास्टर कर लो और उसके ऊपर इतनी प्रैक्टिस करो, इतनी प्रैक्टिस करो, ज़बरदस्त वाली प्रैक्टिस करो। और नेक्स्ट जो पॉइंट है हमारा वो हम डिस्कस कर लेते हैं, वरना हमारा क्लास अधूरा रह जाएगा। और उसके बाद देखिए कुछ स्टूडेंट का ना जो सबसे इंपॉर्टेंट जो है ना ये रहता है पोजीशन साइजिंग। पोजीशन साइजिंग का मतलब क्या होता है, जैसे बैंक निफ्टी में हम क्या करते हैं, लॉट साइज लेते हैं, और क्रिप्टो के अंदर क्या होता है ना, हमारी क्वांटिटीज़ होती हैं। यहाँ तो आप अनलिमिटेड क्वांटिटीज़ ले सकते हो, इधर आप लॉट लेते हो। तो मैं ये कहता हूँ कि चाहे बैंक निफ्टी हो, निफ्टी हो, चाहे क्रिप्टो हो, कुछ भी हो, आपने ना हमेशा टेन परसेंट रूल को फॉलो करना है। अच्छा, ये टेन परसेंट रूल क्या होता है, जैसे मैं बताता हूँ कि अगर मान लीजिए कि मेरे मेरा जो ट्रेडिंग कैपिटल है, मान लीजिए मैं क्रिप्टो की बात कर रहा हूँ, वहाँ पे मेरा टेन थाउजेंड डॉलर जो है वो पड़ा हुआ है, ठीक है, मेरे पास में मेरे अकाउंट में टेन थाउजेंड डॉलर पड़े हुए हैं, तो मैं हमेशा टेन परसेंट रूल के ऊपर काम करूँगा। टेन परसेंट रूल क्या कहता है, दस हज़ार का एक, एक दस परसेंट कितना हो गया, एक हज़ार डॉलर। एक हज़ार डॉलर से ज़्यादा की मेरी ट्रेड होगी नहीं उस दिन।
पोजीशन साइजिंग मैं क्रिप्टो में समझा रहा हूँ। आपका जो कैपिटल है, लेट से आपका एक हज़ार रुपये का सॉरी एक हज़ार डॉलर का कैपिटल है, यानी कि आपका लगभग पिचासी से नब्बे हज़ार रुपये आपके अकाउंट में पड़े, तो आपने सिर्फ हंड्रेड डॉलर की ट्रेड लेनी है, मैक्सिमम हंड्रेड या वन फिफ्टी डॉलर, इससे ज़्यादा का आप मत लीजिए। अब ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखो मेरे अकाउंट में दस हज़ार डॉलर पड़े और मुझे लगता है कि इस लेवल से ना मार्केट ना ऊपर निकलेगा, मैंने यहाँ पे ब्रेकआउट पे ट्रेड ले लिया और मान लीजिए मेरा पूरा कैपिटल इसमें झोंक दिया, गलती से अगर तीन सौ पॉइंट का एक फॉल आ गया ना, मेरा पूरा कैपिटल वाइप आउट, मुझे मार्केट लिक्विडेट करके बाहर कर देगा। इसलिए हमेशा मैं फॉलो करता हूँ ten percent rule. Ten percent rule follow करने से फ़ायदा क्या होता है, अब थोड़ा सा इसको गौर से समझने का ट्राई कीजिएगा। यहाँ पे मैंने लिया है टेन थाउजेंड डॉलर की ट्रेड, ठीक है, और यहाँ पे अगर मैं लेता हूँ टेन परसेंट रूल के अकॉर्डिंग एक हज़ार डॉलर की ट्रेड, दोनों के अंदर क्या डिफरेंस होता है। यहाँ पे मेरा जो कैपिटल है ना वो हंड्रेड परसेंट दांव पे लगा है, यानी मेरे माइंड के ऊपर जो दबाव है ना वो हंड्रेड परसेंट कैपिटल का है। लेकिन यहाँ पे अगर आप देखेंगे मेरी सिर्फ टेन परसेंट कैपिटल है, यानी कि मेरी जो टेंशन है ना वो भी सिर्फ दस परसेंट है, एक दहाई मतलब एक बटा दस ही है, वन बाई टेन ही है। मतलब अगर एक हज़ार रुपये अगर लिक्विडेट भी हो गए ना तो भी कोई टेंशन नहीं है, अभी भी मेरी नाइन्टी परसेंट कैपिटल मेरे हाथ में है। एक ही दिन तो बुरा गया है, आने वाले टाइम के अंदर कर लेंगे प्रॉफिट, क्या दिक्कत है। लेकिन अगर आपने गलती से पूरा का पूरा दस हज़ार डॉलर आपने एक पूरा एक साथ झोंक दिया ना, तो वो हंड्रेड परसेंट मैं लिख करके देता हूँ आप उस कैपिटल को कभी प्रोटेक्ट नहीं कर पाएंगे। इसलिए आप अपनी एक अच्छी कैपिटल से ट्रेड कीजिए। यानी कहने का मेरा मतलब है कि आपका जो ट्रेडिंग अकाउंट होता है ना उसके अंदर एक, एक डिसेंट सा अमाउंट रखिए, एक डिसेंट अमाउंट से, जैसे आप बैंक निफ्टी के अंदर बीस पच्चीस हज़ार रुपये से आप अगर ट्रेड कर सकते हैं तो क्रिप्टो के अंदर क्यों नहीं रख सकते। मान लीजिए कि यहाँ पे आपने ना, अ, पाँच सौ डॉलर डाल रखे हैं, ठीक है, क्रिप्टो के अंदर आपने अपने डेल्टा में पाँच सौ डॉलर डाल रखे हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप पचास या सत्तर डॉलर से ट्रेड कीजिए ना यार। आप डेली का जो है पंद्रह से बीस डॉलर भी अगर अर्न कर रहे हैं,
साउंड नहीं आ रही। सर आपको कोई म्यूट कर दिया।
सर आवाज नहीं
म्यूट कर दिया।
ओके, अ, कोई इशू नहीं है मेरे को म्यूट करने,
आवाज नहीं आ रहा।
पगला जाता है सब।
आ, कोई बात नहीं है। हमारी क्लास में, हमारी क्लास में कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जो मुझसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, वो नहीं चाहते कि मेरी आवाज़ कोई और सुने, वो चाहते हैं कि मैं <laughs> वही सुने, इसलिए म्यूट कर देते हैं।
माइक उतारने की क्या जरूरत है?
तो कोई बात नहीं है, आ, मैं दोबारा से अनम्यूट कर लूँगा। कुछ ऐसा करो, मतलब <laughs> कुछ ऐसा करो कि क्लास ही बंद हो जाए ताकि मैं परमानेंटली म्यूट हो जाऊँ। तो थोड़ा यार, आ, मतलब बहुत कॉमन सेंस की चीज़ें हैं, थोड़ा सा आप कोऑपरेट करो ना, क्यों मतलब मजाक करते हो इतना। तो गाइज़ हमेशा ना आप अपने ट्रेडिंग, जस्ट वन मिनट, अपने ट्रेडिंग कैपिटल के अकॉर्डिंग टेन परसेंट को ही यूज़ करो। टेन परसेंट को यूज़ करोगे ना तो आपका नाइन्टी परसेंट कैपिटल ऑटोमेटिक सेफ रहेगा, आप सुरक्षित तरीके से ट्रेड कर सकते हो। और एक और चीज़ मैं बताना चाहूँगा, पोजीशन साइजिंग में जो टेन परसेंट रूल है ना, इसके अंदर एक तो होता है कि आप टेन परसेंट कैपिटल से करते हो और एक होता है हंड्रेड परसेंट कैपिटल से करते हो, राइट। यहाँ पे अगर इस रूल को फॉलो करके आप ट्रेड करोगे ना तो महीने के महीने भर के अंदर मान लीजिए कि मैं सिर्फ एक एग्जांपल दे रहा हूँ, आप ना पाँच सौ डॉलर का प्रॉफिट बना रहे हो, एक एग्जांपल दे रहा हूँ, लेकिन अगर आप अपनी हंड्रेड परसेंट कैपिटल यूज़ करके करते हो तो हो सकता है आप पाँच हज़ार डॉलर का कैपिटल का प्रॉफिट बना सकते हो। ये कैलकुलेशन ना हर कोई करता है, सबको ना ये वाला चाहिए, ये वाला किसी को नहीं चाहिए। लेकिन एक बात बताता हूँ, एक गलत मूव आएगा और ये पूरा का पूरा सब खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे एक भी ट्रेड गलत हो गई ना आपकी, फिर भी आपका नाइन्टी परसेंट कैपिटल सेव रहेगा। तो हमेशा कोशिश कीजिए कि आप एंड ऑफ द मंथ, ठीक है, ये मैंने क्या लिख दिया, एक minute, end of the month जो है ना उसको फोकस कीजिए कि यानी महीने के एंड के अंदर आपका एक टोटल इतना बैलेंस होना चाहिए। जैसे जैसे आप ट्रेडिंग करेंगे ना, देखिए आने वाले एक साल के अंदर अंदर आप ना एक फेज को फेस करेंगे जिसको मैं बोलता हूँ सेचुरेशन, ठीक है। सेचुरेशन फेज क्या होती है ट्रेडिंग के अंदर? सेचुरेशन जो होता है ना, जब आप अपने लॉसेस वगैरह को रिकवर करके आगे बढ़ने लगते हैं तो वहाँ पे ना आप अपना ना एक टारगेट सेट कर लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आपको जो है ना फिफ्टी के से लेकर के एटी के इसके बीच क्या ना ये आपका एक सेचुरेशन फेज है। इसके अंदर मतलब संतुष्टि, मतलब तृप्ति का एहसास आपको होता है कि ठीक है आज मेरा निफ्टी में बैंक निफ्टी मिला करके मेरा पचास हज़ार के ऊपर निकल गया, अस्सी हज़ार, पचास और अस्सी हज़ार के बीच में है मेरे को, ठीक है अब एग्जिट कर देना, ज़्यादा लालच नहीं करना है, ज़्यादा लालच करूँगा तो मैं ये भी मार्केट को दे दूँगा, तो ये सारी चीज़ें नहीं करनी है। तो ये होता है हमारा सेचुरेशन फेज। तो धीरे धीरे इसके बारे में भी मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा, जस्ट हम आगे वाले पॉइंट पे पढ़ लेते हैं। हमेशा एक ट्रेडिंग प्लान को एग्जीक्यूट करने का ट्राई कीजिए, उसी पे ट्रेड लेने का ट्राई कीजिए। दिन के अंदर आज हम एक घंटे लाइव थे तो वहाँ पे मैं आपको बता रहा था कि वहाँ पे क्या होता है ना, हम एक सेटअप ड्रॉ करते हैं, राइट। हमारा जो एक ट्रेड सेटअप होता है, ट्रेड सेटअप का मतलब क्या होता है, जैसे आप ट्रेड लेने वाले होते हैं तो वहाँ पे पहले से प्लान करके रखते हैं, ये मेरा एसएल रहेगा और ये मेरा टारगेट रहेगा, ये मेरा टीपी है, ये मेरा एंट्री है और ये मेरा एसएल है। तो ये आपका ना ट्रेड होता है, इस प्रकार से ट्रेड सेटअप होता है। और मार्केट ना अभी इसी इस रेंज में घूम रहा है, जैसे इस रेंज में आएगा ना, यहाँ पे आपका एंट्री हो गया और वो इस प्रकार से आपको टारगेट देगा। तो ये है, जब तक यहाँ पे फोमो में ट्रेड नहीं लेना है तो हमेशा आप एक ट्रेडिंग प्लान को फॉलो कीजिए। ट्रेडिंग प्लान का प्लान का मतलब क्या होता है कि मार्केट के अंदर आपने ओवरऑल देखना है कि मार्केट की स्ट्रेंथ क्या है, ठीक है, मार्केट की स्ट्रेंथ क्या है, मार्केट की डायरेक्शन क्या है, वो चीज़ें आपको देखनी है।
और आपका जो सेटअप है ना वो आपको क्या बोल रहा है, आपको एक प्लान के तहत काम करना है। कभी भी जो है आप फोमो में ट्रेड मत कीजिए। ये मत सोचिए कि यार मैं ले लेता हूँ, पता नहीं मैंने जो बनाया है ना उस पर पता नहीं कब आएगा, आएगा कि नहीं आएगा, आएगा और नहीं आएगा ना तो छोड़ दो उसको। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, आज प्रॉफिट नहीं होगा, अरे प्रॉफिट नहीं होगा तो लॉस भी तो नहीं होगा, ये चीज़ भी तो आपने देखनी चाहिए। आप ऑटोमेटिकली ब्रेक इवन पे निकल जाओगे। तो हमेशा एक ट्रेडिंग प्लान को फॉलो कीजिए, बिना ट्रेडिंग प्लान के आप क्रिप्टो में सक्सेसफुल नहीं हो सकते। और जो भी बंदा क्रिप्टो के अंदर ये मल्टीपल ट्रेडिंग प्लान वाली जो होती है ना, जैसे, अ, बैंक निफ्टी में आप लगाते हो कि यार बड़ा टारगेट नहीं मिल रहा, चलो स्कैल्पिंग कर लेता हूँ, चलो टू पी एम कर लेता हूँ, थ्री पी एम कर लेता हूँ, ये कर लेता हूँ, मूविंग और एवरेज का क्रॉस ओवर कर लेता हूँ। बैंक निफ्टी में तुम चौदह स्ट्रेटजी लगाते हो तो फिर बोलते हो लॉस होता है। एक सेटअप को फॉलो करो। और जैसे कि आपको पता है कि चाहे इंडियन स्टॉक मार्केट हो चाहे क्रिप्टो हो, आपको स्टॉप लॉस बहुत ज़रूरी है। आप हमेशा ना अपना टारगेट सेट कीजिए और अपना स्टॉप लॉस सेट कीजिए कि लाइक इस ट्रेड के अंदर मेरा ना ये टारगेट रहने वाला है और मेरा ये स्टॉप लॉस रहेगा। जैसे आपने मान लीजिए कि स्टॉप लॉस जो है ना वो लिया है दस डॉलर का मेरा स्टॉप लॉस है, यानी दस डॉलर से ज़्यादा का मैं आज लॉस नहीं करूँगा। और टारगेट का अगर आपने लिया, मान लीजिए आपने फोर्टी डॉलर का लिया है, अगर आज मैं दस डॉलर खोने की चाहत रखता हूँ तो चालीस डॉलर पाने की भी चाहत रखता हूँ, यानी कम से कम आप जो है यहाँ पे वन इस टू फोर का रिस्क टू रिवॉर्ड जो है वो फॉलो कर रहे हैं। जस्ट वन मिनट यार, बोलते बोलते लगातार जो है ना गला सूख जाता है। अच्छा, आप सभी लोगों को समझ में तो आ रही है ना चीज़ें?
Yes sir yes sir.
Sir
Okay okay okay. ये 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 क्लास जो है ना, ये क्लास आपको ऐसे लगेगा कि पाँच मिनट में ख़त्म होगी, देखना।
Sir एक एक क्वेश्चन
जी सर बहुत मजा आ रहा है।
सर सर एक क्वेश्चन था सर.
प्लीज़ बताइए।
Sir one one is to two और वन इज टू फोर ये क्या है सर? सर ये कॉन्सेप्ट समझता हूँ सर।
देखिए one is to two, one is to four, इसका मतलब क्या होता है कि जैसे, चलो अब आपने पूछ लिया, एक बार माइक ऑफ कर लीजिए, माइक ऑफ प्लीज़। मैं यहाँ पे फटाफट बता देता हूँ कि one is to two, one is to three ये सब क्या होता है। जैसे आप कहीं पे भी ट्रेड करते हैं ना तो आपका एक स्टॉप लॉस होता है, ठीक है, और एक होता है आपका टारगेट, कि जैसे ये मेरा टारगेट है, ये मेरा स्टॉप लॉस है। जैसे यहाँ पे देखेंगे ना, ये वाली आज की हमारी ट्रेड थी जो हमने उस समय ली थी, हालांकि इसके अंदर हमें टारगेट नहीं मिल पाया। इसके अंदर अगर आप देखेंगे ना तो आपको शायद दिखाई दे रहा होगा, जैसे यहाँ पे देखने का ट्राई कीजिए, नीचे की साइड में ना अट्ठारह लिखा हुआ है, नीचे नीचे रेड में अट्ठारह, और ये आपका एंट्री, ये एंट्री पॉइंट है, ये टारगेट है ऊपर की तरफ। तो यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है risk to reward one is to nine point two, यानी कि अगर आप यहाँ पे एंट्री लेते हैं, जस्ट वन मिनट, यहाँ पे आपने एंट्री करी, ये आपका एसएल है, यहाँ पे एंट्री करने के बाद एसएल यहाँ आते ही ना आप ट्रेड को एग्जिट कर दोगे, यानी लॉस आपका इतना सा है, इतना सा लॉस लेने के लिए आप तैयार हो और इसके बदले में जो प्रॉफिट आपको चाहिए ना वो इतना चाहिए। यानी लॉस अगर आप एक कर रहे हो तो ये टोटल दूरी कितनी हो गई, ये हो गई आपकी नौ। तो ये रिस्क टू रिवॉर्ड कितना बन गया, ये आपका बन गया वन इज टू नाइन। यानी एक जो ये जो छोटे वाला जो नंबर होता है ना, ये होता है, जैसे यहाँ पे वन इज टू नाइन है ना, ये होता है आपका रिस्क और ये होता है आपका रिवॉर्ड। इस प्रकार से इसको हम बोलते हैं risk to reward ratio. I hope की चीज़ समझ में आई होगी। चलिए फटाफट जो है ना हम हमारे टॉपिक को फिनिश करते हैं, अदरवाइज आज क्लास अधूरी रह जाएगी ये वाली। तो गाइस हमेशा जो है ना आप एक, हाँ जी हाँ जी फटाफट बताइए प्लीज़।
Sir हेलो सर. Sir stop loss में मुझे दिक्कत हो रहा है जैसे बीटीसी का जो प्राइस चल रहा है।
वो स्टॉप लॉस में अगर आपको दिक्कत हो रहा है ना, आज हम किस कोई डाउट क्लियर नहीं करेंगे, ये ये क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मिस हो जाएगी फिर इसको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। जब भी आपका क्यू एन ए होगा ना उसके अंदर हम करेंगे सारा स्टॉप लॉस और टारगेट। और मैंने ऑलरेडी दो तीन वीडियो बना रखे हैं, उसके अंदर टारगेट स्टॉप लॉस सब बता रखा है।
उसमें जो करंट प्राइस चलता है ना उसके हिसाब से हम स्टॉप लॉस क्रिएट नहीं कर पा रहे हैं।
माय डियर फ्रेंड, दो या तीन वीडियो बनाए हैं, उनको देखिए, बार बार देखिए। आप बिल्कुल बच्चे की तरह बिहेव करते हो यार कि सर समझ में नहीं आता।
तो
इवन बच्चे फ़ोन करके बोलते हैं सर टारगेट कैसे लगाऊं, स्टॉप लॉस।
ठीक है सर।
आप वीडियो को देखिए, दो बार देखिए यार, आपको समझ में आएगा वो चीज़ें।
ओके।
आप छोटा छोटा प्रैक्टिस तो करके देखिए वहाँ पे। तो स्टॉप लॉस और टारगेट जो है ना वो आप हमेशा लेकर के चलिए। बिना स्टॉप लॉस के अगर आप ट्रेड करेंगे तो डेफिनेटली आपका लॉस और बड़ा लॉस होने के चांसेस हो सकते हैं। और क्रिप्टो के अंदर क्या होता है, जैसे आप रात भर जो है ना सो जाते हो तो आपको स्टॉप लॉस तो लगाना ही पड़ेगा। आप सो गए, सुबह उठा पता चला कि आपका लॉस हो गया। टारगेट लगा करके सोइए। यहाँ पे आपने एंट्री ली है, आपका टारगेट ये है, मार्केट जो है ऊपर निकल रहा है, हो सकता है टारगेट को टच करके और ऊपर निकल जाए या फिर यहीं से निवर्स आ जाए। आपने ये टारगेट सेट कर लेना है, नीचे का एक एसएल लगा करके फिर सो जाओ, या तो सुबह एसएल मिलेगा या फिर टारगेट मिलेगा। अगर जाग सकते हो तो उसको मैनेज करते रहो। स्विंग ट्रेडर्स जो है उनका भी ये होता है कि वो ट्रेड अपनी मैनेज करते रहते हैं, लेकिन ये होता है कि वो सोते भी तो हैं। अगर सोते टाइम गलती से फॉल आ गया तो कोई बात नहीं है, उनका जो लॉस है जितना उन्होंने डिसाइड किया उतना हो जाएगा। उनका जो एक प्रॉपर एक रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो जो है, उनका रिस्क मैनेजमेंट है वो फॉलो करते हैं। एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो आपको हमेशा ध्यान रखना चाहिए, चाहे क्रिप्टो हो चाहे हमारा बैंक निफ्टी हो, do not trade against the trend. मान लीजिए कि मार्केट जो है ना वो डाउन ट्रेंड में चल रहा है, स्पेशली क्रिप्टो वाले ध्यान दीजिएगा, डाउन ट्रेंड में चल रहा है और आप क्या कर रहे हो, किसी पॉइंट पे ना रिवर्सल प्लान करके बैठ जाते हो। आप यकीन मानिए थोड़ा बहुत रिवर्स होकर के वो आपका एसएल तो खा ही जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में जब भी मार्केट आपका जो है चले तो आप हमेशा ट्रेंड को फॉलो कीजिए। एक कहावत है कि ट्रेंड इज़ योर फ्रेंड, अपने दोस्त के साथ गद्दारी नहीं करो, ट्रेंड के साथ में आगे बढ़ो। ट्रेंड की जो जिस डायरेक्शन में आपका ट्रेंड है ना, मतलब ट्रेंड के साथ आगे बढ़ोगे ना तो आपको इजीली जो है ना आ, कमाई करके देगा मार्केट। लेकिन ट्रेंड के अगेंस्ट जाओगे ना तो वो मोमेंटम के अंदर आपका एसएल हिट होगा ही होगा, कोई नहीं रोक पाएगा। अगला पॉइंट है stop over trading. Over trading जो होती है ना, इसको कैसे काबू पाया जा सकता है? बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं सर ओवर ट्रेडिंग कैसे रोकें, ठीक है। मेरे जवाब जो होते हैं ना वो बहुत फनी होते हैं। मेरा एक स्टूडेंट था, ठीक है, नाम लेना ठीक नहीं है, शायद इस क्लास में भी हो सकते, गुरु मंत्र के थे। तो मैंने उससे पूछा, मैं कहा तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड है? बोला हाँ सर। तो मैं कहा इससे पहले कितनी गर्लफ्रेंड रही? बोले सर मेरी पहली गर्लफ्रेंड है ये, ठीक है। वो सेकेंड ईयर में था कॉलेज के अंदर। मैं कहा उससे तुम बहुत प्यार करते होगे? हाँ। तो मैं कहा उसके लिए क्या कर सकते हो? अच्छा तुम ही थे क्या वो? आप ही तो नहीं थे, कौन बोल रहा था ये भाई? एक एक बार मेरे को कंप्लीट कर लेने दीजिए। तो ही सेड कि सर मैं उससे ना बहुत प्यार करता हूँ। तो मैं कहा उसके लिए कुछ भी कर सकते हो? बोला मैं कुछ भी कर सकता हूँ सर, वो भी मुझसे बहुत प्यार करती है ऐसे ऐसे करके। तो मैं कहा एक काम करना, अगली बार जो ट्रेड लो ना तो आप क्या करना, वन प्लस वन ये सेटअप फॉलो करना। यानी कि आपकी ये ट्रेड हो गई ना, वन प्लस वन का सेटअप मैंने उसको बताया कि किस प्रकार से फॉलो करना है। अगर आपका पहली ट्रेड के अंदर अगर आपका प्रॉफिट हो गया तो आप दूसरी ट्रेड के अंदर जाएंगे, लेकिन अगर पहली ट्रेड के अंदर अगर आपका लॉस हो गया ना तो यहाँ पे आप दूसरी ट्रेड को फॉलो नहीं करेंगे, दूसरी ट्रेड के अंदर एंट्री नहीं लेंगे। और कोशिश ये करो कि पहली ट्रेड जो है ना वो बहुत सोच समझ करके लीजिए। मान लीजिए कि आपका किस प्रकार से ये चीज़ें काम करती हैं, वन प्लस वन जो मैंने उसको बताया, आप भी इसको जो है अप्लाई कर सकते हैं। वन प्लस में क्या, पहली ट्रेड के अंदर अगर आपका प्रॉफिट हो जाता है तभी आप दूसरी ट्रेड के अंदर जाइए। पहली ट्रेड के अंदर लॉस हो गया तो दूसरी ट्रेड आप मत, आगे आपको कोई भी ट्रेड नहीं लेनी है, अपने सिस्टम को आप क्लोज कर दीजिए, ठीक है। पहली ट्रेड में प्रॉफिट, दूसरी ट्रेड आप ले सकते हैं। पहली ट्रेड में लॉस, आगे आप ट्रेड नहीं करेंगे। पहली ट्रेड में प्रॉफिट हो गया, दूसरी ट्रेड में भी प्रॉफिट हो गया, आप अपने सिस्टम को क्लोज कर देंगे। यानी कि आप अपने सोना मोना बाबू जादू टोना जो भी है उसकी कसम खा लो, अगर उस उससे प्रेम करते हो, और उससे भी ज़्यादा प्रेम अगर आप अपने मम्मी पापा से करोगे तो ज़्यादा बेटर है। तो आप अपने मम्मी पापा की कसम खा लो कि आज मैं दो ट्रेड से ज़्यादा ट्रेड नहीं करूँगा किसी भी कंडीशन में, कुछ भी हो जाए, इधर से उधर जाए धरती, लेकिन मैं आज दो ट्रेड से ज़्यादा ट्रेड नहीं करूँगा। जो लोग लेट आ रहे हैं ना, प्लीज़ आप लोग उनको एडमिट करते रहिएगा। और ये क्लास 20 मिनट की बची है, मैं कोशिश करूँगा इसको फटाफट ओवर करने की। तो ओवर करने के, देखिए एक और चीज़ मैं बताना चाहता हूँ, जैसे आ, मैं मेरा जो सिद्धांत है ना वो मैं क्या फॉलो करता हूँ।
आप अपनी गर्लफ्रेंड की कसम खाओ, मम्मी की कसम खाओ, पापा की खाओ, किसी की भी खा लो। मैं मैं कुछ अलग तरीके से काम करता हूँ। यहाँ पे स्क्रीन पे जो है ना आ, मेरे जो इष्ट देवता हैं हनुमान जी, मैं इनकी जो फ़ोटो है मैंने लगा रखी है और ये मैंने काफ़ी टाइम से, बहुत टाइम से मैं इन्हीं को मानता हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि हाँ इनकी कृपा भी जो है मेरे ऊपर है, मुझे ऐसा लगता है। और जब आप ये चीज़ें फील करना स्टार्ट करेंगे ना, लाइक चाहे कोई जिस भी ईश्वर को आप मानते हो उनसे आप बातचीत करना स्टार्ट कीजिए। जब आप ट्रेडिंग स्टार्ट करें ना तो इनसे ना बस एक आशीर्वाद लीजिए कि हे ईश्वर, जो सेटअप मैंने बनाया है मैं सिर्फ उसी सेटअप पे ट्रेड लूँ, जो मेरा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो है मैं उसको फॉलो करूँ, मैं मेरे रिस्क मैनेजमेंट को फॉलो करूँ, बस मुझे इतना आशीर्वाद दे दीजिए। आज मैं दो ट्रेड से ज़्यादा ट्रेड ना लूँ, बस इतना मुझे आशीर्वाद दे दीजिए। आप यकीन मानिए, करके देखिए, बीस पच्चीस दिन ये चीज़ करके देखिए, लेकिन वहाँ पे ना पूरी श्रद्धा होनी चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि आप एक ईश्वर से ही आशीर्वाद लें, आप अपने मम्मी पापा जो है ना उनसे भी आशीर्वाद ले सकते हैं। आप लाइक जब अपने ट्रेड सेटअप को जब ओपन करते हैं ना, लाइक अपने लैपटॉप कंप्यूटर को ओपन करें, उस अपने उस समय अपने मम्मी पापा को स्मरण करके उनको याद करके आप आशीर्वाद ले सकते हैं। मेरा यही तरीका है, मैं अपने जो इष्ट देवता हैं इनका आशीर्वाद लेकर के स्टार्ट करता हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि मैं ही जो है झुंझुनू वाला हूँ, मैं ही करोड़पति बन गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। बस खुद को एक विश्वास मिल जाता है कि हाँ चलो यार, मेरे जो इष्ट देवता हैं उनका आशीर्वाद मेरे साथ में है, मैं बिल्कुल अच्छा करूँगा। और जब तक मेरे ट्रेड जो मेरा जो ट्रेड सेटअप है उसके ऊपर ट्रेड नहीं आएगा मैं ट्रेड नहीं लूँगा। भले ही ट्रेड ना मिले कोई ज़रूरी नहीं है, मिलेगी कि नहीं मिलेगी, मेरे सेटअप पे ट्रेड आएगी ना तभी मिलेगी और मैं तभी ट्रेड करूँगा। ये चीज़ आप फॉलो करके देखिएगा। रिस्क टू रिवॉर्ड आपका मतलब अच्छा सा होना चाहिए, रिस्क मैनेजमेंट आपका अच्छा होना चाहिए। लाइक इस क्लास में हम आगे भी बात करेंगे कि रिस्क मैनेजमेंट आपका कैसा होना चाहिए। तो ओवर ट्रेडिंग आपको नहीं करनी है। अच्छा, कुछ होती है ना, avoid the bad trades. Bad trade का मतलब क्या होता है, जैसे आज दोपहर वाली लाइव क्लास के अंदर थे ना, तो हम वहाँ पे डिस्कस कर रहे थे कि यह यहाँ पे अगर निकलेगा, यहाँ पे रिटेस्ट करेगा तो हम लॉन्ग करेंगे।
सर फॉरेक्स में ऐसा ट्रेड कर सकते हैं क्या?
क्या बता रहे हैं आप?
फॉरेक्स में ऐसा ट्रेड कर ट्रेल कर सकते हैं सर?
फॉरेक्स में ट्रेड कर सकते हैं क्या?
ट्रेल ट्रेल के बारे में बोला एसएल का।
फॉर नहीं, मैं मैं मैंने अभी फॉरेक्स ट्रेडिंग स्टार्ट नहीं किया है तो मुझे इसका कुछ आइडिया नहीं है।
एसएल ट्रेल
मैं फॉरेक्स ट्रेडिंग करता ही नहीं हूँ, फॉरेक्स के बारे में मुझे कुछ भी नॉलेज नहीं है। इन फ्यूचर अगर मैं कभी करूँगा तो डेफिनेटली I tell you. तो देखिए, आपने क्या है ना, बैड ट्रेड्स को अवॉइड करना है। बैड ट्रेड का मतलब क्या होता है, जैसे आज मैं दिन में आपको बता रहा था ना, नो ट्रेडिंग जोन।
नो ट्रेडिंग जोन के अंदर क्या होता है ना, एक ऐसा एरिया जहाँ पे मार्केट ना बहुत साइडवेज चलता है, बहुत चौपी मार्केट होता है, उसको ना अवॉइड कर दो कि जब तक इस रेंज के ऊपर नहीं जाएगा तब तक ट्रेड नहीं करूँगा, तब जब तक इसके नीचे की तरफ नहीं निकलेगा तब तक ट्रेड नहीं करूँगा। और यहाँ पे ना बहुत सारा फोमो क्रिएट होगा, इस फोमो के अंदर ना बहुत सारे लोगों को मार्केट पीस देगा। तो ये आपका ना एक नो ट्रेडिंग जोन होना चाहिए। यहाँ पे जितनी भी ट्रेड्स होती हैं ना उनको हम बोलते हैं बैड ट्रेड्स, और इन बैड ट्रेड्स को आपको अवॉइड करना आना चाहिए। अब एक बात बताओ, मार्केट आपका ना साइडवेज चल रहा है, ऐसे ऐसे ऊपर नीचे हो रहा है। अब आप बोलते हो यहाँ से खरीदूंगा नीचे, वो आपका एसएल खा जाएगा, ऊपर आकर के थोड़ा सा एसएल खाएगा, नीचे आकर के। तो ऐसी सिचुएशन को बेटर है ना कि आप बिना लालच के, बिना किसी डर के आप अवॉइड कर दो, फोमो में ना आओ। आप सोचते हो कि यार मार्केट मुझे ऐसा लगता है ना फॉल होगा तो मैं बिल्कुल ना टॉप से कैप्चर कर लेता हूँ यहाँ पे। आप थोड़ी देर देखो वो नीचे जाएगा और अपना एसएल खाने के लिए ऊपर आ जाएगा। चौपी मार्केट के अंदर ऐसा ही होता है, आपका एसएल जाएगा ही जाएगा। तो हमेशा एक जो नो ट्रेडिंग जोन जो होता है ना उसको आप अवॉइड कीजिए। और हमारा नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है विड्रो पोर्शंस ऑफ प्रॉफिट। जैसे मैं आपको बताना चाहूँ, ये शायद हमारा लास्ट टॉपिक है क्या? ओके, नहीं, इसके ये ला, ये सेकंड लास्ट है। मैं आपको बताना चाहूँगा जैसे कि ज़्यादातर लोग क्या करते हैं ना, ये शब्द सबको पता है और सबको इससे बहुत प्यार है, प्रॉफिट। और प्रॉफिट के अंदर सबसे पहले आपको दिखते हैं डिजिट्स, और डिजिट्स कैसे होते हैं, ग्रीन कलर के, है ना। जैसे आप देखते हो ना बैंक निफ्टी, निफ्टी जीरोधा में जो ट्रेड करते हैं उनको ना ग्रीन कलर में कुछ डिजिट्स दिखते हैं। जैसे आपको ना ये डिजिट दिखाई दिया है ना, ऐसे आता है ना पी एन एल छियालीस हज़ार आठ सौ उन्नीस पॉइंट पाँच तीन का प्रॉफिट, ऐसे कुछ आता है ना। इसको तुम सिर्फ और सिर्फ डिजिट समझते हो। जैसे पेट्रोल पंप की मशीन पे वो जो डिजिट चलते हैं ना, वैसे तुम्हारे लिए सिर्फ एक डिजिट है। तुम इसको पैसा कभी समझते नहीं हो, इसको कभी तुम प्रॉफिट समझते ही नहीं हो। तुम क्या करते हो, जैसे मैं बता देता हूँ, तुम्हारी कैपिटल है हंड्रेड के, एक लाख की कैपिटल, आज तुम्हारा फोर्टी फाइव के का प्रॉफिट हो गया। अगले दिन तुम अपनी कैपिटल को वन फोर्टी फाइव के बना लोगे और इससे ट्रेड करोगे। अब इससे तुम ट्रेड करोगे ना, प्रॉफिट किया था पैंतालीस हज़ार का, अगले दिन जो है ना तुम सत्तावन हज़ार का लॉस कर दोगे। यहाँ से ये माइनस में होकर के फिर बचेगा तुम्हारा, मान लीजिए कि ये बच गया आपका एटी सेवन थाउजेंड। तो इस तरीके से धीरे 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 ना आप अपनी जेब से जो कैपिटल लगाई ना उसको खोते जाओगे। तो आप जो, जो आपके जो प्रॉफिट्स होते हैं ना उसका मैं बोलता हूँ सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट जो होता है ना उसको विड्रॉ कर लो। अच्छा, विड्रॉ करने के बाद में आप क्या कर सकते हो, सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट। जैसे मैं एक बार एक उदाहरण देता हूँ, मान लीजिए कि आपका ना एक लाख का प्रॉफिट हुआ है, एक लाख का प्रॉफिट होने के बाद में आपने उसमें से सिक्सटी के यानी साठ हज़ार रुपये निकाल लिए। अब इसको ना कई तरीके से आप इस्तेमाल कर सकते हो। आप क्या कर सकते हो, शॉपिंग कर सकते हो, ठीक है। इस पैसे में से जो है कुछ जो है ना आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, कोई सी बढ़िया कंपनी के आप शेयर्स ले सकते हो, या हो सकता है कि आप अपने घर वालों को कोई गिफ्ट कर सकते हो, राइट। या हो सकता है कि आप किसी अन्य पर्पज़ के लिए, मान लीजिए आपने कुछ और कोई पर्पज़ आपका, मान लीजिए आपने आ, अपनी वाइफ के नाम से जो है ना कोई एस आई पी डाल दी, उसके उसमें ये चीज़ें उस उसमें ये इन्वेस्ट कर सकते हो, उस प्रकार से आप कर सकते हो, या कुछ भी कर सकते हो। इस प्रॉफिट का ना इस्तेमाल करना सीखो। जैसे मैं एक चीज़, छोटी सी मैं चीज़ बताता हूँ, मेरी लाइफ, मेरे पास में जितनी भी चीज़ें हैं ना, जस्ट वन मिनट मैं आप लोगों के पास आ जाता हूँ, एक बार टाइम देख लेते हैं कितना बचा है। ओके, फिफ्टीन मिनट्स आधे। मेरे पास में जितनी भी जो भी गैजेट्स हैं, जो कुछ भी आज मैं पहनता हूँ, खाता, जो कुछ भी कर रहा हूँ ना, वो सिर्फ और सिर्फ मेरे प्रॉफिट का है। मैं सिर्फ और सिर्फ मेरे प्रॉफिट पे ज़िंदा हूँ। और जब मान लीजिए कि मैं शूज़ पहनता हूँ, मुझे ये फील आता है कि वो जो ग्रीन ग्रीन प्रॉफिट दिखता है ना, उसी से ये आए हैं। मैं जब जो कपड़े पहन रहा हूँ वो उसी प्रॉफिट से आए हैं। मैं बाइक चला रहा हूँ वो बाइक उसी से प्रॉफिट से आई है। जो मैं मोबाइल यूज़ कर रहा हूँ, जो मेरा लैपटॉप है, कुछ भी एनीथिंग जो आज मेरी लाइफ में मेरे पास में है, वो सब कुछ उस ग्रीन ग्रीन डिजिट से आया है। आपके लिए वो सिर्फ और एक सिर्फ एक ग्रीन डिजिट है जिसको आप अगले दिन अपनी कैपिटल बढ़ाने में यूज़ करोगे। मैं उसको विड्रॉ करके अपनी लाइफ को एंजॉय करूँगा। तो आप अलग-अलग तरीके से उस कैपिटल को यूज़ कर सकते हो। आप ज़रूरी नहीं कि पूरा हंड्रेड परसेंट विड्रॉ करो, कुछ पार्ट उसका विड्रॉ कर सकते हो।
हेलो।
अजय सन्ना सान्ना से जी, हाँ जी बताइए सर।
सर जी मैं एक बात बताना चाहता हूँ ये delta exchange पे विड्रॉ कैसे करती है ये भी एक बार वीडियो बना दीजिएगा।
इसके ऊपर सर मैं एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, जैसे डिपॉजिट वाले मैंने वीडियो बनाए ना, वैसे एक, एक डायरेक्ट इसमें बैंक अकाउंट में भी आप विड्रॉ कर सकते हैं, उसके ऊपर मैं ना एक वीडियो बना दूंगा dedicate.
Thank you sir.
जी बिल्कुल बिल्कुल।
Thank you.
और जब आप पैसे जब आप पैसे विड्रॉ करें ना, तो उस पैसे से ना आप अच्छा खासा मतलब कहीं पे इन्वेस्टमेंट कीजिए और कुछ अच्छा अच्छा जो है कुछ ख़रीद सकते हैं, अपनी वाइफ के लिए कुछ जो है अच्छा सा गिफ्ट ले सकते हैं, राइट।
Sorry for disturb.
एक चीज़ हमेशा यार देखिए, मैं जैसे मेरे मैं पिछले कई वीडियोस में बताता हूँ, मेरे कई ऐसे स्टूडेंट हैं जब वो कुछ नई चीज़ लेते हैं ना, जैसे अभी मेरा एक स्टूडेंट है गुड्डू, वो सिर्फ और सिर्फ मेरे से ना एक साल पढ़ा है, ठीक है। पिछले साल अप्रैल में स्टार्ट किया था गुड्डू ने। गुड्डू है क्या इस क्लास में? शायद नहीं होगा। अप्रैल में उसने स्टार्ट किया था, ठीक है। और गुड्डू के बारे में बता देता हूँ कि गुड्डू जो है ना वो एक सोल्जर है। जस्ट वन मिनट यार, सच में यार ये मेरा फ़ोन को क्या हो गया, एक मिनट रुकिएगा गाइस, ये पूरी क्लास ख़राब हो जाएगी वरना।
जस्ट वन मिनट, ये फ़ोन पे पानी गिरते नहीं ऑटोमेटिक चलने लग जाते हैं ना। अरे यार आ, इसको साइड रख देता हूँ मैं। एक्चुअली पसीना थोड़ा सा उस पर गिर गया था जिसकी वजह से वो ऑटोमेटिक चल रहा था, ये क्लास ऑडियो इसमें रिकॉर्ड हो रहा था। ओके, गुड्डू की मैं बत-, बता दे, बता रहा था आपको। तो गुड्डू जो है आ, वो डिफेंस में जॉब करते हैं, ठीक है। काफ़ी जो स्टूडेंट हैं वो गुड्डू को जानते भी हैं, जैसे गुरु मंत्र वाले तो उनसे बात भी करते हैं। गुड्डू की अगर मैं बात बताऊं, पिछली अप्रैल के अंदर उसने हमको ज्वाइन किया था, ठीक है। जो हमारा जो गुरु मंत्र वाला जो सेटअप था वो ऐप पे लॉन्च होने से पहले मैं लाइव वैसे ही पढ़ाता था। तो अप्रैल में उन्होंने सीखना स्टार्ट किया था हमारे गुरु मंत्र बैच में, और अभी पंद्रह दस पंद्रह दिन पहले उस बंदे ने एक आईफोन ख़रीदा है, ठीक है। और उसने जो है ना मेरे को भेजा वो उसका जो पूरा वो क्या करते हैं फ़ोटो वोटो अनबॉक्सिंग वाला वो, एंड उसने बताया कि ये जो आईफोन है ना उसने ट्रेडिंग की कमाई से लिया है। पिछले एक साल में उसने अच्छी खासी कमाई करी है और जिसमें से उसने और भी छोटी-छोटी चीज़ें ली हैं, अपनी लाइफ को भी अच्छे से एंजॉय किया। एक आईफोन उसने रिसेंटली परचेज़ किया था, आईफोन 14। अब एक चीज़ सोच करके देखिए, एक बंदा जो अभी एक साल पहले स्टार्ट किया है, देखो सुनने वाले आप में से ना कई बंदे ऐसे बोलेंगे कि यार आईफोन ही तो लिया है, एक साल में कोई बड़ी बात होती है क्या। हमारे साथ में पंकज सर भी हैं जिन्होंने 10 साल में 60 करोड़ से ज़्यादा का लॉस कर लिया। आप जस्ट इमेजिन करके देखिए। और एक तरफ गुड्डू की अगर मैं बात करूं तो वो बंदा जब स्टार्टिंग में मेरे से जुड़ा था, 2-3 महीने उन्होंने गुरु मंत्र वाला वो सेटअप सीखा, फिर उसके बाद में उसने 3-4 महीने सिर्फ बैंक निफ्टी में, बैंक निफ्टी में ही करता है वो, एक लोट से प्रैक्टिस करी। डेली का वो 500-600 रुपये को टारगेट करता था। फिर उसने बताया कि सर मैं आगे कैसे करूँ, मैं कहा एक काम करो अब 2 लोट पे करने लग जाओ। 2 लोट का टारगेट कितना रखना है, 1000 से 1500 के बीच में अगर तुम्हारा प्रॉफिट हो रहा है निकल जाओ। ये होती है सेचुरेशन वाली फेज, ठीक है। 2 लोट है, 1000 से 1500 बन रहा है, मार्केट कैसा चल रहा है हमें घंटा फ़र्क नहीं पड़ता, हमें फोकस करना है इतने पे। डेली का अगर मैं इतना बना रहा हूँ, 3-4 दिन मेरा लॉस भी हो गया तो फिर भी मेरी 17 जो ट्रेड्स है ना वो प्रॉफिट में जाएंगी। लाइक तो इस प्रकार से अगर आप देखेंगे ना तो उसका महीने का 18,000 से 22,000 के बीच में बन रहा है। और ही सेड कि सर मेरा अच्छा खासा बन रहा है, मतलब जितनी सैलरी आती है ना लगभग सैलरी का 50% मैं ट्रेडिंग से कमा पा रहा हूँ और मेरे जो खर्चे हैं वो अच्छे से निकल जाते हैं। लाइक अब मुझे ना मतलब सैलरी से 1 रुपया खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, इवन ट्रेडिंग वाला है ना उससे भी मेरे पैसे बच जाते हैं। और अभी जो उसकी सेविंग हुई है ना ट्रेडिंग की पिछले 8-10 महीने की, उसी से ही बोट ए आईफोन, उसने आईफोन 14 लिया। ये सिर्फ मोटिवेशन के लिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अ, अभी मैं उसको वो आईफोन दिखा भी दूंगा ग्रुप में, वो जो बंदे ने ख़रीदा है।
आप जस्ट इमेजिन करके देखिए उस बंदे ने ऐसा क्या अलग किया। आप जानना चाहेंगे क्या? कितने लोग हैं जो ये जानना चाहते हैं कि भाई गुड्डू ने ऐसा क्या अलग किया कि वो बंदा इतने कम टाइम के अंदर प्रॉफिटेबल बन गया?
यस सर मुझे जानना है।
चलिए मैं बता देता हूँ। गुड्डू जो है उसने स्टार्ट किया था क्रिप्टो से, ठीक है। क्रिप्टो के अंदर जो है आपको पता ही है क्या चीज़ें होती हैं। जब पहली बार मेरी उससे मुलाकात हुई ना, तो मेरा अच्छा खासा प्रॉफिट चल रहा था, तो उसको मैंने ऐसे दिखाया कि मैं कहा हाँ इतना बन गया मेरा तो आज। तो ही वॉज लाइक सर मुझे भी सीखना है ऐसे ऐसे करके, एंड then अपने बारे में उसको बताया ऐसे ऐसे करके। तो उन्होंने हमारा क्लासरूम प्रोग्राम जो था वो ज्वाइन किया गुरु मंत्र वाला, और उसके साथ में एक दो दोस्त और भी थे उन्होंने ज्वाइन किया। गुड्डू ने मेरे को एक बात कही थी क्लासरूम के बाद में अपनी कि सर मैं आपको एक बात बोलना चाहता हूँ। मैं कहा बताइए। बोला सर मुझे ना ट्रेडिंग के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है और मैं यूट्यूब पे इंस्टाग्राम पे लोगों को देखता हूँ, मतलब ऐसे ना इतना कॉम्प्लेक्स चीज़ें हो रही हैं, मतलब कुछ समझ में नहीं आ रहा है। और उसकी कुछ लाइफ स्टाइल भी ऐसी है, जब फौज का बंदा होगा उसको कितना टाइम मिलता है ट्रेडिंग सीखने के लिए। ही सेड कि सर मैंने ना आपको अपना गुरु मान लिया, आप जो बोलोगे ना मैं वही करूँगा, आप जो बोलोगे उससे एक परसेंट भी मैं एक्स्ट्रा नहीं करूँगा। और मैंने उसको बहुत सिंपल जो गुरु मंत्र थे वही दी थी कि मखा तुम एक लोट से प्रैक्टिस करो, एक लोट से तुम 500 से 700 रुपये का प्रॉफिट निकालो। ये मत देखो कि एक दिन में सिर्फ 500-700 हो रहा है और घनश्याम सर 1 करोड़ कर रहे हैं। हमें घनश्याम सर से क्या मतलब है और आपको मेरे से क्या मतलब है। मेरा प्रॉफिट चाहे 50 लाख का हो चाहे 50 करोड़ का हो, तुम्हें उससे कुछ नहीं होगा, मैं 1 रुपया तुम्हें नहीं दूंगा। तुम ये देखो तुम्हारा एक लोट से इतना बन रहा है कि नहीं बन रहा है। इतना बनने लगा और उस बंदे ने फिर 2 लोट से बनाने लगा वो 1000 से 1500 के बीच में। मार्केट के अंदर अगर आप देख लीजिए बहुत सारे ऐसे बिगिनर्स होंगे, 2 लोट से जब वो ट्रेड करते हैं ना उनको 1000-1500 आराम से मिल जाते हैं, लेकिन वो अब क्या करते हैं अपने कैपिटल को डबल ट्रिपल करने के चक्कर में वो 1000 वो सब लॉस करके माइनस में कर लेते हैं सारा। गुड्डू ने क्या बोला कि सर जो आपने बोला ना मैं वही करूँगा, और वो बंदा आज भी मुझसे बात करता ना तो यही बताता है कि सर अभी भी मैं 2 या 3 लोट से ही प्रैक्टिस करता हूँ, 1500 से 2000 का टारगेट रखता हूँ, मिलता है निकल जाता हूँ, कोई टेंशन ही नहीं है। मैं पूरे दिन चार्ट नहीं ओपन करता, आधा पौन घंटे आता हूँ मार्केट के अंदर, देखता हूँ मेरे सेटअप में जैसी ट्रेड आती है 2-3 लोट मार देता हूँ, 1500 से 2000 जैसे ही बनता है निकल जाएंगे अपन। डेली की जो ट्रेड लिमिट है उसकी वो 2 की है सर, 2 से ज़्यादा मैं ट्रेड लेता ही नहीं हूँ। 1+1 वाला जो सेटअप है वो फॉलो करता है। पहली ट्रेड में प्रॉफिट हो गया तो ही मैं दूसरी ट्रेड को पकड़ूंगा, पहली में लॉस हो गया दूसरी ट्रेड जो है ना वो मैं करूँगा ही नहीं, सिंपल। अब पर लोट बैंक निफ्टी का बता रहा हूँ, पर लोट के उप-, उस पर लोट एक लोट के ऊपर उसने रिस्क कितना ले रखा है, 400 से 500 रुपये का। बोला सर इससे ज़्यादा मैं लॉस लेता ही नहीं, लेकिन मेरा एक दिन का कमाई कितना हो रहा है, 1500 से 2000 रुपये। अगले दिन जो है, अगले दिन का मेरा जो 2 लोट के ऊपर जो लॉस ले रहा है, वो जो लॉस का जो है ना वो है 700 से 800 रुपये का। मैक्सिमम 700 से 800 रुपये का लॉस मैं लूँगा उस दिन, चाहे वो मतलब ये जो है ना लिमिट 700 या 800, इसके बीच में जो लॉस होगा निकल जाऊंगा, ज़्यादा नहीं करूंगा। आप सोच करके देखो, पिछले दिन उसका 2000 का प्रॉफिट हुआ, आज उसने 800 का लॉस कर लिया, फिर भी वो बंदा 1200 रुपये के प्रॉफिट में ही है। तो जो रिस्क ले रहा है ना वो अपने प्रॉफिट पे ही रिस्क ले रहा है, तो दिमाग पे कोई प्रेशर ही नहीं है। और जब से उसने इस डिसिप्लिन को फॉलो किया ना, लगातार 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 उसके छोटे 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 प्रॉफिट है, मतलब ऐसा कोई बड़ा प्रॉफिट उसने नहीं किया लाख दो लाख रुपए का, लेकिन उसके प्रॉफिट जो हाईएस्ट उसने मेरे को बताया था कि सर मेरा 3800 का ऐसे कुछ प्रॉफिट हुआ था। आ, उसका ये था कि उसने एंट्री ली और वो मोमेंटम के अंदर कैंडल फॉल कर दी लगभग ढाई सौ तीन सौ पॉइंट, अच्छा खासा उसका अड़तीस सौ या चार हज़ार का प्रॉफिट हुआ था। बोला वो भी मेरा बन गया, लेकिन वो खुमारी सर पे नहीं चढ़ने दी। जो भी है सेटअप के अकॉर्डिंग मैं ट्रेड करता हूँ। आप में जितने से भी लोग हैं ना crypto trading वालों को मैं बता रहा हूँ, आप यार वन प्लस वन का फॉर्मूला अपनाओ, एक लिमिट सेट कर लो कि भाई जैसे आप टू हंड्रेड डॉलर से आप ट्रेड करते हो ना, तो आज आपका जो मैक्सिमम लॉस है ना वो बीस डॉलर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। बीस डॉलर से ज़्यादा का लॉस आज मैं लूँगा ही नहीं। वन प्लस वन का फॉर्मूला, पहली ट्रेड में प्रॉफिट तो ही दूसरी ट्रेड लूँगा, पहले में लेस हो गया तो मैं भूल जाऊँगा कि आज मैंने ट्रेडिंग करी भी थी क्या, राइट। अब 200 डॉलर पे मैक्सिमम आप जो है ना 20 डॉलर से ज़्यादा का आप लॉस नहीं लेंगे, और टारगेट जो है ना आप कम से कम 40 डॉलर का रखिए, 40 से 50 डॉलर। अब कहेंगे सर 200 डॉलर पे 40 डॉलर मतलब कितना हो गया, सिर्फ 20%। आपको ही पता है 20% तो देगा नहीं, ज़्यादा ही मिल जाता है क्रिप्टो के अंदर। क्रिप्टो के अंदर कई परसेंट का प्रॉफिट मिल जाता है, डबल ट्रिपल भी हो जाता है। तो आप कम से कम जो है ना 30 से 35% का तो यार लेकर के चलिए। 30 से 35% का मतलब कितना हो गया, लगभग आपका 50 डॉलर के आसपास हो गया ना। इतना भी अगर आपका डेली बनता है तो कंसिस्टेंसी के साथ में एंड ऑफ द मंथ आप एक अच्छा पोर्टफोलियो बिल्ड कर सकते हैं। और अब यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा होमवर्क के बारे में। होमवर्क क्या है? होमवर्क सिर्फ इतना सा है, फटाफट देख लीजिएगा, आपकी लास्ट क्लास है, आप प्रैक्टिस कीजिएगा और एक डिसेंट से अमाउंट के साथ आप ट्रेड करना स्टार्ट कीजिएगा। यहाँ पे मान लीजिए मैंने ये, ये मेरी आज की एक ही ट्रेड है, मैंने इसको फुल स्क्रीन पे कर देना है, ठीक है। और जैसे उसमें करेंगे ना आप क्रिप्टो के अंदर, तो चार्ट को आप लगा लीजिए थर्टी मिनट पे, थर्टी मिनट पे आप अपने चार्ट को लगा लीजिए। चलिए मैं, मैं एक काम करता हूँ, अरे माइक, माइक ऑफ कर लो भैया, माइक ऑफ प्लीज़। मैं एक काम करता हूँ, इसको ना क्रिप्टो वाला चार्ट ही ओपन कर लेता हूँ, क्रिप्टो में ही समझा देता हूँ, बस दो मिनट की क्लास बची है। जैसे मान लीजिए कि मैंने ना कोई ट्रेड ली है, यहाँ पे मान लीजिए मैंने ये ट्रेड ली, ठीक है, और मेरा ना मान लीजिए ये एसएल था और ये मैंने टारगेट रखा ये वाला, ठीक है। अभी मैंने क्या करना है ना, इसको ना फुल स्क्रीन पे कर लेना है, टाइम फ्रेम रखनी है थर्टी मिनट पे। क्रिप्टो का बता रहा हूँ होमवर्क कैसे करना है, अगर करना स्टार्ट कर सकते हो तो कर लेना, अदरवाइज़ वही है, आज मेरे वीडियोस देख रहे हो कल किसी और के देखोगे। टाइम फ्रेम जो रखनी है ना ठीक है। टाइम फ्रेम रखनी है वो रखनी है आपने थर्टी मिनट की। आपने दिन में सिर्फ दो ट्रेड का ही सोचना है, दो से ज़्यादा नहीं। पहली ट्रेड के अंदर लॉस हो गया, दूसरी ट्रेड लेनी नहीं है। ये मान लीजिए आज मेरी पूरे दिन की ना एक ही ट्रेड है, मैं इसको क्या करूँगा, इस चार्ट को थोड़ा सा अच्छे से जूम कर लूँगा कुछ इस प्रकार से, ताकि मेरे को मेरे लेवल वगैरह अच्छे से दिख पाए, है ना। और मैं क्या करूँगा ना, इसको एक स्क्रीनशॉट ले लूँगा इसका, और इसका जो स्क्रीनशॉट है ना उसको लेकर के मैं इस स्क्रीनशॉट को ना प्रिंट आउट कर लूँगा, colour print out. Colour print out करने के बाद में ना मैं ये लिखूँगा कि ये ट्रेड मैंने क्यों ली, लाइक मैं यहाँ पे एंट्री क्यों किया, लॉजिक क्या था। अगर आपका टारगेट मिल गया तो अच्छी बात है, अगर आपका लॉस हो गया इस ट्रेड के अंदर, एसएल हो गया, तो आपको रीज़न लिखना पड़ेगा एसएल क्यों हिट हुआ, क्या आपने गलत सेटअप पे ट्रेड ली, गलत जगह ट्रेड ली, क्या आपने फोमो में ट्रेड ली। एक महीने तक आप इस तरीके से फॉलो करने का ट्राई कीजिए, डेफिनेटली जो है ना रिजल्ट्स आएंगे। हमारे जैसे गुरु मंत्र के जो स्टूडेंट है ना वो यही काम कर रहे हैं, वो यही काम कर रहे हैं। जैसे राजीव सर हैं क्या इस क्लास के अंदर? राजीव सर हैं क्या आप यहाँ पे? जी राजीव सर आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप एक काम कीजिएगा, क्रिप्टो वाले ग्रुप के अंदर ना आप अपनी वो पीडीएफ सेंड कर सकते हैं क्या, इफ़ पॉसिबल? जैसे राजीव सर हैं हमारे गुरु मंत्र के स्टूडेंट हैं, इन्होंने मई से लेकर के अब तक जितना भी होमवर्क किया ना डेली बेसिस पे, वो पूरे के पूरे की ना इन्होंने एक पीडीएफ बना रखी है, और वो पीडीएफ हमारे गुरु मंत्र में इन्होंने सेंड करी। हालांकि वो वहाँ पे बच्चे जो है अपना होमवर्क सबमिट करते रहते हैं। इस प्रकार से आप अपनी जब गलतियाँ लिखने लगेंगे ना तो आपको ये पता लग जाएगा कि यार हमने उस पंद्रह वीडियोस की इस सीरीज़ में सीखा क्या और गलती हमने क्या करी। गलती हमने ज़्यादातर आप लोग पता क्या गलती करोगे, आप फोमो में ट्रेड लोगे, आप छोटी टाइम फ्रेम में पाँच मिनट पे ब्रेकआउट ये एक मिनट पे ऐसे घुस जाओगे और वहाँ पे आपका लॉसेस होंगे ही होंगे। क्रिप्टो के अंदर आप छोटा छोटा स्कैल्प करने का ट्राई करोगे लेकिन वहाँ पे वो आपको लॉसेस ही देगा। कोशिश कीजिए कि अच्छी ट्रेड, एक ट्रेड लो पर अच्छी ट्रेड लो। देखिए हिमांशु जी जो है ना अभी क्लास ज्वाइन कर लें, क्लास ख़त्म होने के बाद में। तो गाइस ये था हमारा आज का सेशन और मुझे उम्मीद है कि ये सारे के सारे जो बुलेट पॉइंट्स थे वो अपने आप माइंड के अंदर हमेशा रखेंगे। और ये जो पंद्रह वीडियोज़ की जो सीरीज़ है, मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत मज़ा आया होगा। और आप सभी लोगों से रिक्वेस्ट है एक बार टू एक्स स्पीड पे करके क्लास वन से ना एक बार फिर से रिवाइज़ कीजिएगा, बहुत मज़ा आएगा आप लोगों को। और देखो पैसा मैंने बनाया है, आप भी बना सकते हो इसी सेटअप से, इसके अलावा और कोई सेटअप है ही नहीं।
हेलो।
हाँ जी, हाँ जी बताइए।
सर हम लोग ट्रेड ले रहे हैं तो एक्चुअली क्या पूरा पैरामीटर पता नहीं चल पा रहा। मैंने ट्रेड ली है सर, पर वो कहीं ना कहीं एसएल हिट हो रहा है और वो परफेक्ट पैरामीटर मिल नहीं पा रहा है कि हम लोग लगा भी रहे हैं सर, एसएल भी लग रहा है, टीपी भी लग रहा है, पैरामीटर नहीं।
आप प्लीज़ आप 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 एक काम कीजिएगा ना, आप अभी जो है ना एक बार इन फिफ्टीन वीडियोस को एक बार रिवाइज़ कर लीजिएगा, बहुत सारे कंसेप्ट हो सकते हैं जो आपको रिवीजन की ज़रूरत हो। जब आप रिवीजन करेंगे ना तो डेफिनेटली कई चीज़ें जो है ना निकल करके आएंगी कि यार ये इस पर मैंने ध्यान नहीं दिया। देखिए मैंने जो पैसा बनाया है ना, टू हंड्रेड डॉलर से पाँच हज़ार डॉलर बना दिया, वो इसी सेटअप पे बनाया, मैंने कोई स्पेशल काम इसमें कुछ भी नहीं किया है, ना स्कैल्पिंग करी है मैंने, ये बड़ी बड़ी ट्रेड्स ही पकड़ने का ट्राई किया है और पैसा बनता है। हंड्रेड परसेंट तक का भी रिटर्न हमने लिया है। अगर यार ये क्लास जो है ना, जस्ट वन मिनट, ये जो क्लास है अभी ओवर होने वाली है, ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगी। तो आपकी जो भी क्वेरीज हैं प्लीज़ आप ग्रुप में, जो भी क्वेरीज हैं प्लीज़ आप ग्रुप में लिख दीजिएगा। इट्स हम्बल रिक्वेस्ट, क्योंकि एक घंटे का इसमें टाइमर होता है, ऑटोमेटिकली डिस्कनेक्ट हो जाएगा।
क्रिप्टो का लाइव।
क्रिप्टो की लाइव के बारे में पूछ रहे थे, क्रिप्टो का लाइव हम बहुत जल्दी स्टार्ट करेंगे और ये जो क्लास हमारी ऑटोमेटिक डिस्कनेक्ट होगी, माइक्रोसॉफ्ट टीम्स में वन आवर की एक टाइम लिमिट होती है, तो क्रिप्टो का लाइव भी हम बहुत जल्दी स्टार्ट करेंगे। और उससे पहले मैं चाहूँगा कि पाँच दस दिन का हमारे पास टाइम है, तब तक आप लोग प्लीज़ इन पंद्रह क्लासेस को रिवाइज़ कीजिए। गाइज़ मैंने जो पैसा बनाया इसी सेटअप से बनाया, मेरे पास कोई और स्पेशल सेटअप नहीं है। इसके ऊपर हम और भी चीज़ें जो हैं आने वाले टाइम में हो सकता है आपको प्रोवाइड करवाएं, लेकिन अभी के लिए मैं इतना कहूँगा इस सेटअप को आप मास्टर कीजिए, मास्टर कीजिए। और जैसे मैंने जो जो चीज़ एक्सपेरिमेंट किए हैं, जैसे मैंने पैसा बनाने का ट्राई किया और बनाया भी है, उसी प्रकार से आप भी बना सकते हैं। जो भी सीक्रेट्स है इन क्लास पंद्रह क्लासेस के अंदर मैंने आपको दिए हैं और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोगों को मज़ा आया होगा। कभी भी आप पीएचडी करने का ट्राई मत कीजिए, एक सेटअप पकड़ लीजिए और कोशिश कीजिए कि अपने नॉलेज जो है ना उसको लिमिटेड रखने का ट्राई कीजिए। बहुत सारी चीज़ें सीखने का ट्राई मत कीजिए, अलग-अलग सेटअप, अलग-अलग स्ट्रैटेजी, अलग-अलग इंडिकेटर पे मत भागिए। एक सेटअप पकड़ लीजिए जो हमने दिया है, इसको प्रैक्टिस कीजिए और बैक टेस्ट करते रहिए। डेफिनेटली आने वाले टाइम में रिजल्ट मिलेंगे। और एक डिसेंट सी अमाउंट जो मैंने बोला था कि यार कम से कम हंड्रेड या टू हंड्रेड डॉलर से आप ट्रेड कीजिए, तब भी जा करके कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलेंगे, एक अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। अगर आप सिर्फ एक हज़ार रुपये से ट्रेड करेंगे, वहाँ पे एक डॉलर दो डॉलर का प्रॉफिट होगा, फिर अगले दिन तीन डॉलर का लॉस हो जाएगा, कैपिटल धीरे धीरे वाइप आउट होती रहेगी। तो एक डिसेंट अमाउंट से जब आप ट्रेड करेंगे ना, तो वहाँ पे आपको जैसे प्रॉफिट होंगे, थोड़ा बड़ा प्रॉफिट होगा चालीस पचास डॉलर का, तो आपको एक कॉन्फिडेंस मिलेगा कि मैं कर सकता हूँ। तो गाइस ये थी हमारी क्लास और ये लास्ट क्लास थी और मुझे उम्मीद है कि इन क्लासेस में आपको बहुत मज़ा आया होगा। मिलते हैं हम अगले किसी सीरीज़ में, तब तक के लिए गुड नाइट, जय हिंद।